आकाशवाणी दिल्ली प्रस्तुत करता है विशेष कार्यक्रम Watan Ke Rakhwale. प्रायोजक Ardh Sainik welfare trust.
दिल में वतन है, सर पर कफन है। तिरंगे की कसम है, सजग है, होशियार है। हम भारत के प्रहरी, वतन के पहरेदार हैं। Watan Ke Rakhwale हम हैं अर्ध सैनिक, Watan Ke Rakhwale. हम हैं अर्ध सैनिक, हम हैं अर्ध सैनिक, हम हैं अर्ध सैनिक।
नमस्कार, आप सुन रहे हैं 102.6 FM Rainbow पर Watan Ke Rakhwale. उन सभी रखवालों को हम सलाम करते हैं जो देश और देशवासियों की रक्षा करते हुए खुद के बारे में कभी नहीं सोचते। तो आपको क्या लगता है उनके बारे में सोचने का काम किसका है? हाँ, हमारा है। तो भाई सोचने के साथ साथ काम भी करना है। जैसे कि राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने कहा था कि भविष्य इस बात पर निर्भर करता है कि आज आप क्या करते हैं। Ardh Sainik welfare trust ऐसे ही कुछ बड़े बड़े काम कर रहा है हमारे देश के फौजियों के लिए। I would say मकान, दुकान, सामान, हर चीज का इंतजाम, और वो भी सिर्फ और सिर्फ हमारे फौजी भाइयों के लिए। What do you think Rama?
आ, बिल्कुल, मैं भी ऐसा ही कुछ फील करती हूँ। हाय हेलो एवरीवन, और ये शो आपका है अपना, जिसका नाम है Watan Ke Rakhwale. 12 बजे से 1 बजे तक आप हमारे साथ रहने वाले हैं इसी शो में। मैं हूं आपके साथ रमा पांडे और निशा आहा हा आहा हा आ आ आ <laughs> वो भी साथ में है।
आहा आहा हा।
आ, देखो, आज हम आ, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी की जयंती सेलिब्रेट कर रहे हैं और इसके अलावा कितना खुशनुमा माहौल है बाहर चल रहा है।
हाँ, बिल्कुल। फेस्टिव सीजन जब भी आता है, हाँ, ऐसा हो जाता है।
बिल्कुल, और देखिए है ना, और गरबे की धूम मची हुई है, शारदीय नवरात्रि चल रही है, इसके अलावा रामलीला भी तो चल रही है।
हम्म हम्म हाँ, हर तरफ जहां पर भी नजर दौड़ाओगे रंग बिरंगे रंग तो नजर आएंगे ही, और हमारे देश का, हमारे देश के त्योहारों का रंग भी बड़ा उभर कर आता है।
हम्म जी,
और हमारे स्टूडियो के रंग कौन है जो हमारे साथ इस वक्त मौजूद है?
हमारे साथ आज मतलब वो माहौल जो है ना, गहमा गहमी लगी रहनी चाहिए और खुशनुमा माहौल जो है बाहर है तो स्टूडियो में तो होना ही चाहिए।
<laughs> हाँ,
हमारे साथ हैं आज आईटीबीपी से deputy commandant doctor Geetika Boshia. बहुत बहुत स्वागत है गीतिका जी आपका।
Thank you Rama ji.
और यहीं पे यही गेस्ट नहीं है बल्कि हमारे साथ हैं श्री रविंद्र सिंह जी, आप गैलेंट्री अवार्ड से सम्मानित हैं। बहुत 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 स्वागत है रविंद्र जी आपका इस शो में, Watan Ke Rakhwale शो में।
Thank you ma'am, thank you Rama ma'am, thank you Tanwar ma'am.
और मैं अपने लिसनर्स को यह भी बताना चाहूंगी कि रविंद्र जी को बीएसएफ के साथ साथ एसपीजी दोनों जगह काम करने का अनुभव है। और निशा, मतलब मैं ये बात बोल रही हूँ, लेकिन जब मैं सोच रही थी तो मैं थोड़ा सा ना, मैं थोड़ा डर रही थी, लेकिन रविंद्र सिंह जी के जज्बे को देखकर मेरे अंदर भी जज्बा आ गया।
हाँ। हाँ।
रविंद्र सिंह जी आतंकवादियों को पछाड़ चुके हैं।
हाँ जी, पुलिस मेडल फॉर गैलेंट्री से सम्मानित हैं ये और इतने खास हमारे गेस्ट हैं तो इनके एक्सपीरियंसेस नो डाउट बड़े खास होने वाले हैं।
गैलेंट्री।
तो भाई आपको सुनना बनता है पूरा, ठीक है? और ध्यान से सुनेंगे तो कुछ जीतने का अवसर भी ज़रूर मिलेगा।
हाँ, जीतने का अवसर मिलेगा और कुछ हैम्पर वगैरह कुछ मिलता है ना निशा?
हाँ हाँ, कुछ तो होता है जो हमारे जो एक फैन ग्रुप है व्हाट्सएप का पर Watan ke Rakhwale का, उस पर भी ये लगातार लोग अपने जिनको पहुंच जाती हैं चीज़ें वो उनके इमेजेस शेयर करते हैं and that's that feels great कि इतनी दूर दूर तक सवालों के जवाब आते हैं और उन तक उनकी जो गिफ्ट हैम्पर होता है वो भी पहुंच जाता है।
हम्म हम्म hmm यानी हमारे जो सैनिक भाई हैं अगर वो चाहें तो कुछ भी अपनी राय दे सकते हैं, सजेशन दे सकते हैं, कुछ भी पूछना चाहें।
हाँ।
और इसके अलावा जो नंबर है वो भी तो हमें बताना है ना, तो नंबर है nine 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 I mean nine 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 zero zero six zero five zero six. और इसके अलावा निशा, हम सबको खुशखबरी मिल चुकी है, हमें कौन मिल चुके हैं?
हाँ।
हमारे नए सीडीएस।
एग्जैक्टली, तो उनके बारे में भी एक बहुत ही खास इंटरव्यू होगा जो हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ेंगे। वो कौन होंगे वो उनसे हम आपको जल्द ही मिलवाएंगे।
अच्छा, नाम अभी हम नहीं बता रहे,
अभी अभी नाम बता भी सकते हैं।
बिल्कुल बताते हैं ना।
<laughs> हाँ जी।
लेफ्टिनेंट जनरल जेबीएस यादव जी, इनसे बात करेंगे हमारे न्यू सीडीएस के बारे में। बस आपको सुनना है शो Watan Ke Rakhwale, Rainbow इंडिया 102.6 एफएम पर।
के कोने कोने में जांबाजी से अपनी ड्यूटी देने वाले सैनिक का भी सपना होता है उसका अपना सुंदर सा घर हो, पर उसके पास वक्त कहाँ।
उसकी तो पहली प्राथमिकता है देश की हिफाजत।
उनके इसी सपने को साकार करने की दिशा में कार्यरत है अर्ध सैनिक हाउसिंग।
आपके क्षेत्र में सरकार से मान्यता प्राप्त जमीन पर स्वीकृत नक्शे के अनुरूप बेहतरीन, सुंदर, मजबूत आवास बनाने में हम आपकी मदद करते हैं।
आपकी जरूरतों को समझते हैं हम। सैनिक बंधुओं, आप भी पूरा कीजिए अपना ये ख्वाब।
आज ही विजिट करें www.ardhsainichousing.com।
हाँ जी, यहाँ पर जाकर तो आपको अर्धसैनिक हाउसिंग के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन मिल ही जाएगी। और इसके अलावा अगर आप फिर भी कुछ मिस कर गए हैं तो हमारा नंबर 9990060506 पर भी संपर्क करके इसकी डिटेल पा सकते हैं।
और पता है निशा, मेरे सपने हरदम सच होते हैं हंड्रेड परसेंट। आज सुबह सुबह मैंने सपना देखा कि जो अर्धसैनिक जो वेलफेयर ट्रस्ट है उसके संस्थापक पूरन चंद जी अनाउंस कर रहे हैं कि हाउसिंग में से एक एक मकान रमा और निशा को भी।
हाँ। हाँ।
<laughs> तो मुझे लग रहा है कि मिलने वाला है मकान है।
मतलब ये नवरात्रों के समय में रमा और निशा की लॉटरी लग जाएगी।
तोहफा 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 <laughs> वो सब होने वाला है।
<laughs> मिल गया।
Watan Ke Rakhwale programme हम सभी सुन रहे हैं, हम भी सुन रहे हैं, इनफैक्ट हम भी बात कर रहे हैं हमारे आज के गेस्ट से। और हमारे साथ इस समय डॉक्टर गीतिका बोशिया भी हैं और श्री रविंद्र सिंह जी भी हैं, पुलिस मेडल गैलेंट्री सम्मान से सम्मानित हैं रविंद्र जी। रविंद्र जी, जहां तक मैं आपके बारे में जानती हूं, बल्कि बहुत लोग हैं जो आपके बारे में जानते हैं और अब हमारे लिसनर्स हैं वो भी जानना चाहते हैं, आप हरियाणा के एक छोटे से गांव कायला से आते हैं।
हम्म।
आपने 1987 में बीएसएफ यानी सीमा सुरक्षा बल में बतौर सिपाही आप भर्ती हुए और पांच साल बाद ही आपने एसपीजी में आ गए, आप डेपुटेशन पर वहां पर आए और वहां आपने पांच प्रधानमंत्रियों के साथ काम किया, उनके मतलब ड्यूटी की, और ये अपने आप में खुद रिकॉर्ड है। तो मैं तो ये सोच रही थी कि आप तो खुद हाई प्रोफाइल बन गए, यानी आप सिक्योरिटी में थे तो आपको भी सिक्योरिटी मिली क्या?
जी मैडम।
<laughs>
<laughs> तो ऐसा तो नहीं था मैडम, लेकिन सिक्योरिटी हमने पांच पीएम के साथ ड्यूटी की है तो उससे बहुत कुछ सीखने को मिला मैडम।
हम्म
और ख़ासकर हमारे जो ट्रेनिंग के गुरु थे उन्होंने इतना हमें सिखाया कि हमारी जो परफॉर्मेंस थी आगे नौकरी में बहुत हाई फाई हुई।
हम्म
इसके बाद मैडम हम अपना आठ साल का पीरियड पूरा करके जब हम अपने डिपार्टमेंट में गए तो हम अलग ही थे।
हम्म
हमारी जो चमक थी बाकी हमारे साथियों से अलग थी, हम कुछ ज़्यादा ही जानते थे।
मतलब एसपीजी ने आपको ट्रांसफॉर्म कर दिया था, बदल दिया था।
बिल्कुल मैडम, बिल्कुल चमका दिया था मैडम एकदम। <laughs>
<laughs> और वो च...
नहीं, चमक तो निशा, चमक तो अभी भी नजर आ रही है चेहरे पर। मुझे लगता है वो कहते हैं ना कि सैनिक जीवन पर्यंत जो हैं वो जवान कह के संबोधित किया जाता है, तो वो जवान ही रहते हैं जीवन पर्यंत।
बिल्कुल। हाँ, और सर सच में वो दिख रहा है, सुबह जिस तरह से शेड्यूल होता है हमारे सभी जवानों का, वो ये नहीं कि रिटायर होने के बाद वो बंद हो जाता है।
हम्म
बिल्कुल, what do you think sir, इस बारे में आप क्या कहेंगे?
बिल्कुल मैडम, आज भी हमारा वही रूटीन है, वही हमारा यानी डिसिप्लिन हमारा इतना ज़्यादा होता है, वो बच्चे भी कई बार हमारे से बोर होते हैं कि इतना डिसिप्लिन, तो डिसिप्लिन तो मैडम हमारा चलता है।
जी।
सुबह उठने से लेके रात को सोने तक, पीटीएम में गए तो वहाँ भी टीचर्स देखते हैं भाई अलग ही नज़र आते हैं हम, तो ये तो
हम्म
हाँ।
हमारा मैडम निकलता ही नहीं।
हाँ।
और दूसरा मैडम कुछ चार लाइनें बोलना चाहूँगा जो आप इस प्रोग्राम पे, तो मुझे थोड़ा सा थोड़ा लिख लेता हूँ मैडम, थोड़ा बोल भी ले, पॉइंट कर लेता हूँ अपनी।
जी जरूर जरूर जी, ये एक
हाँ, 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 जरूर।
तो हम हैं Watan Ke Rakhwale, नेस्तानुबूद कर देते हैं उन्हें जो वतन के खिलाफ चले चाले।
विशेषता है रविंद्र सिंह जी की। जी। हम्म
वतन हमारा वतन के हवाले, हिमाकत जो करे हम उसे सांसों के पड़ जाते हैं पाले लाले। देश हमारे लिए सर्वोपरि नहीं, कोई भेद चाहे गोरे हो या काले। कांटों की हमें कहाँ परवाह, हंसते हंसते सह जाते हैं हम बाले। वतन है Watan Ke Rakhwale, हम वतन है Watan Ke Rakhwale.
अरे वाह, बहुत बढ़िया सर।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। और ये जज्बात हैं मुझे लगता है निशा जो निकल कर आए हैं, जो कुछ अनुभव रहा है रविंद्र जी का, जो वो फील करते रहे हैं और आज भी फील करते हैं, वो चीजें उन्होंने हमारे सामने रखी हैं आज।
हाँ, हाँ। हम्म। हाँ, हाँ, और इसी तरह की देखिए बीएसएफ से जुड़े रहे हमारे ये गेस्ट।
हम्म
एक जो हमारे साथ एक और गेस्ट मौजूद है, she is from ITBP, जैसे कि आपने बताया, deputy commandant doctor Gitika Boishya.
आपकी एक्सपीरियंसेस भी ज़रूर जानना चाहेंगे, कितने कठिन परिस्थितियों में आप लोग वहाँ पर रहते हैं, क्या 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 कुछ कैसा जीवन होता है वहाँ पर, एक बार ज़रा सा कुछ कम शब्दों में आप हमें बताइए ज़रूर, हमारे सभी सुनने वालों को। Geetika ji, doctor Geetika Boishya.
Thank you Nisha ji. Uh, मैं डिप्टी कमांडेंट गीतिका बोशिया 2013 में मेरा सिलेक्शन हुआ था as an assistant commandant and presently मैं अभी डिप्टी कमांडेंट हूँ।
hmm.
लाइफ हमारा टफ है क्योंकि बॉर्डर गार्डिंग फोर्सेज हैं हम। बेसिकली हम इंडो टिबेटन बॉर्डर्स फोर्स को ही गार्ड करते हैं। लाइफ चैलेंजेस बहुत है और क्लाइमेटिक इश्यूज भी बहुत हैं। हम उनको जूझ कर हम वहाँ रहते हैं, हम अपना ड्यूटी करते हैं, तो हमारे लिए तो टफ है।
हाँ।
<laughs>
और डॉक्टर गीतिका, सलाम है आपके इस जज्बे के लिए। डॉक्टर गीतिका, मैं ये भी जानना चाहती हूँ, ये जो आपने बताई कि क्योंकि आप पोस्टेड हैं लेह में, तो वहाँ काफ़ी टफ जो कंडीशंस हैं उसके बारे में तो मैं आपसे बात करूँगी, और हम भी जानना चाहेंगे कि अगर हम लेह जाते हैं तो क्या प्रिकॉशन एक आम आदमी को, जब वहाँ पे रहने वाले या पोस्टिंग जिन सैनिकों की हो गई है वो कह रहे हैं कि वहाँ की लाइफ टफ है, तो कैसे उसको ईजी किया जा सकता है, वो तो जानना चाहेंगे।
हाँ।
लेकिन डॉक्टर गीतिका बोशिया, मैं ये जानती हूँ कि आप पहले पशु चिकित्सक थीं और उसके बाद आपने आईटीबीपी ज्वाइन की, तो क्या वजह रही कि आप एक सैनिक बनना चाहती थी, आप आर्म फोर्सेस में आना चाहती थी, पैरामिलिट्री फोर्सेस में आना चाहती थी?
हम्म।
एक्चुअली uh, मेरे फादर वॉज इन, मेरे पापा एयरफोर्स में थे, तो वो वारंट ऑफिसर रिटायर्ड हुए हैं, तो मेरे को उनसे ही आया।
हम्म
प्लस मैंने जब अपने कॉलेज में थी तो हमें एनसीसी का ट्रेनिंग दिया जाता था, तो मैं एनसीसी सी सर्टिफिकेट होल्डर भी हूँ, तो हमको वहीं से ही प्रेरणा मिली है।
हम्म
और जैसे कि दूसरे फौज फौज में नहीं लेते हैं लेडीज़ को as a veterinary doctor, but ITBP CAPF एक ऐसी एकमात्र है ऑर्गेनाइजे मतलब हमारी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन जो लेती हैं, अभी लेना स्टार्ट किया है।
हम्म
तो हम पहले तीन थी, दो थी, ऐसे स्टार्ट करते करते अभी हम पाँच लेडीज़ हैं veterinary officer, lady veterinary officer मैं बोलूँगी।
हम्म। यानी ये मतलब जो मेल हैं वहाँ पर उनको थोड़ा इनसिक्योरिटी तो नहीं हो रही है <laughs> कि डॉक्टर गीतिका के पाले में काफी लोग बढ़ते जा रहे हैं? <laughs>
नहीं, हमारे जो मेरे जो कलीग्स हैं, जो जेंट्स ऑफिसर्स हैं, वो लोग हमें बहुत सपोर्ट करते हैं, वो हमें बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, हम लोग को हर अपॉर्चुनिटी देते हैं।
हाँ। हाँ, और एक थोड़ा सा डिटेल में बताइए कि वेटरनरी डॉक्टर का रोल क्या हुआ, ताकि हमारे सुनने वाले समझें कि आप एग्जैक्टली वहां पर करती क्या हैं, इतनी कठिन परिस्थितियों में आप पोस्टेड हैं।
uh, जैसे कि मेरा अभी पोस्टिंग प्रेजेंटली लोकेशन है लद्दाख में।
हम्म।
uh, हमारे वहाँ पे पोनीज़ हैं, लोडिंग पोनीज़, हमारा के नाइन यूनिट्स है, तो हम लोग के वहाँ पे जो एनिमल्स होते हैं हम उनसे उनको ट्रीटमेंट करते हैं।
हम्म। हाँ।
प्लस हमारे जो भी लॉजिस्टिक हमारे जो होते हैं लॉजिस्टिक मैं बोल दूँ पेट्रोलिंग्स ही हैं, तो उसमें हम लोग प्रोवाइड कराते हैं इनको as an administration as well as ops.
हाँ। जी जी।
सो ये मेन रोल है गीतिका जी का।
हम्म, काफी बातें और करनी है, अभी तो टाइम कुछ भी नहीं हुआ, 15 मिनट्स गए, 45 मिनट्स हमारे साथ हैं और हमारे साथ lieutenant general retired Shri J B S Yadav ji भी रहेंगे, न्यू सी डी एस, उनके बारे में भी जानने की कोशिश करेंगे।
और रविंद्र सिंह जी से जानेंगे उनका वो हमारे जो हमें जो हिला देगा, हमें जो थोड़ा डरा देगा उस एक्सपीरियंस के बारे में जिसके लिए इनको आ, से, आ, पुलिस मेडल फॉर गैलेंट्री से सम्मानित किया गया, वो एक्सपीरियंस भी सर आपसे ज़रूर जानेंगे।
हम्म,
लेकिन फिलहाल हाँ।
एक ब्रेक लेते हैं, लेकिन चलते चलते ब्रेक में जाने से पहले निशा एक बात जरूर शेयर करना चाहूंगी।
जी।
जैसे डॉक्टर गीतिका ने बताया, क्योंकि वो एनसीसी उन्होंने की थी, वो कैडेट थी, तो देखिए वो जज्बा वहां से आया था और उसके बाद वो पशु चिकित्सक होने के बावजूद वो फिर आईटीबीपी में आई, क्योंकि कहीं ना कहीं मुझे लगता है गीतिका मन में होगा कि नहीं मुझे तो जाना है, मुझे तो देश की रक्षा करनी है, लोगों की रक्षा करनी है।
हाँ हाँ। हाँ।
और देखिए देश में लोग, पशु सब कुछ समाहित होता है। एक ब्रेक लेते हैं निशा, बहुत सी बातें हमारे गेस्ट के साथ आज भी होने वाली हैं। शो है Watan Ke Rakhwale.
अर्धसैनिक कैंटीन रिटायर्ड सुरक्षा बल के अफसरों और जवानों के पुनर्वास की दिशा में एक सार्थक कदम है।
आज सिर्फ चार सालों में 600 कैंटीन स्थापित हो चुकी हैं, जिससे सुरक्षा बल के सैकड़ों कर्मियों को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रोजगार मिल रहा है।
अनुशासन और सच्चाई के नियमों पर बनी ये कैंटीन देश के कोने कोने में नागरिकों को उचित मूल्य पर बेहतरीन ग्रोसरी एवं अन्य उत्पाद उपलब्ध करवा रही है।
अधिक जानकारी के लिए हमें आज ही संपर्क करें। आओ देश की सेवा करें।
Ardh Sainik welfare trust का एक कल्याणकारी कदम सेल का एक प्रतिशत सैनिक विधवा सहायता कोष के लिए रखा जाता है।
इस समय आप आकाशवाणी दिल्ली से सुन रहे हैं विशेष कार्यक्रम Watan Ke Rakhwale, प्रायोजक Ardh Sainik welfare trust.
हम हैं अर्ध सैनिक, हम हैं अर्ध सैनिक, हम हैं अर्ध सैनिक।
शो है आपका अपना Watan Ke Rakhwale. फिलहाल मैं हूं आपके साथ रमा पांडे और साथ में है निशा और हमारे लिसनर्स भी हमारे साथ हैं। निशा, रघुविंद्र सिंह चड्ढा जी वेलकम करते हैं हमारे दोनों गेस्ट का, श्री रविंद्र सिंह जी का भी और डॉ-, डॉक्टर गीतिका बोशिया का भी, और उनको ये प्रोग्राम अच्छा लग रहा है, वो ये भी कह रही हैं। इसके अलावा हमारे जो सैनिक भाई हैं, अगर कुछ टैलेंट है उनके अंदर या कोई जिज्ञासा है, कुछ पूछना चाहते हैं, अ, अर्ध सैनिक बल वेलफेयर ट्रस्ट से रिलेटेड कुछ भी, अगर वो अपनी कैंटीन खोलना चाहते हैं या कुछ लीगल एडवाइस की उनको ज़रूरत है, तो हमें आप व्हाट्सएप कर सकते हैं।
हम्म।
नंबर वही है triple nine double zero six zero five zero six. Number एक बार फिर नौ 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 शून्य शून्य छः शून्य पाँच शून्य छः।
और जितने भी श्रोता हमें मैसेज कर रहे हैं अपना नाम ज़रूर लिखिए और बाकी आपके शुभकामनाएं, संदेश, सबका बड़ा बड़ा स्वागत है, आप भेजते रहिए। अगर कोई सवाल है हमारे मौजूद गेस्ट से आप पूछना चाहते हैं तो आप वो भी पूछ सकते हैं। फिलहाल हमारे साथ पूछ, हमारे साथ रविंद्र सिंह जी हैं। सो आपको जब पुलिस मेडल फॉर गैलेंट्री से सम्मानित किया गया, हमें वो स्टोरी जाननी है, वो उस, उस वो क्या था ऑपरेशन और उसमें, उसमें क्या हुआ था?
मैडम ये बात 2004 की है। मेरी पोस्टिंग जम्मू में उधमपुर डिस्ट्रिक्ट में एक गुल जगह है वहाँ पे थी।
और दोपहर 12 बजे के आसपास हमारे सीओ साहब चमन जी थे, उनको एक इंफॉर्मेशन मिली किसी इन्फॉर्मर से कि एक घर में जो एक्चुअल में लोकल डॉक्टर थे उनके घर पे कुछ मिलिटेंट रुके हुए हैं और वो बड़े ख़तरनाक मिलिटेंट थे। तो जल्दी में हमारे सीओ साहब ने जो भी कैंप में मौजूद ट्रुप्स थे उनको इकट्ठा किया और जल्दी से जल्दी जाने के लिए स्वयं भी तैयार हुए और उसमें कुछ मेरे साथियों को सिविल ड्रेस में तैयार किया गया, उसमें मैं एक मैं भी था। तो सही में उस टाइम हमारे पास सिविल ड्रेस भी नहीं होते, मेरे पास एक टी शर्ट थी और मैंने किसी की पैंट मांगी और चल पड़े हम। हमारे पास जो भी हथियार होते हैं वो लेके, तो आगे आगे हम थे, तो उनमें छः सात हम सिविल ड्रेस में थे और जो एग्जैक्ट जगह थी हमें हमारा लोकल गाइड लेके जा रहा था, वो भी एक लोकल पुलिस वाला था, उस गांव से ही संबंध रखता था।
और सर उसी सिविल यूनिफॉर्म में आपने अपने अपने हथियार जो थे वो छिपाए होंगे।
छिपाए हुए थे, वो कंसील किए हुए थे हमने जो ट्रेनिंग के हिसाब से, लेकिन ज़्यादा छुपते नहीं क्योंकि हथियार थोड़े से बड़े होते हैं, शॉर्ट रेंज के ले नहीं सकते हम हथियार, क्योंकि मिलिटेंट के पास अक्सर अच्छे हथियार होते हैं, उनके विदेशी हथियार होते हैं।
अच्छा। हाँ।
तो मैडम जैसे ही उस जगह पे ठीक से पहुंच भी नहीं पाए थे, हमारी मिलिटेंट को जानकारी मिल गई, उसने अपने गाइड रखे थे, कोई लड़कियों ने चिल्ला दिया फौज फौज, तो हम ठीक जगह पे पहुंच नहीं पाए थे, उससे पहले मिलिटेंट ने हमारे ऊपर अटैक कर दिया।
हम्म।
और ये अटैक इतना ज़बरदस्त था कि हमारे जो आगे के चार पांच जवान थे वो बिल्कुल उन्होंने दबा दिए, वो फायर नहीं कर पाए, वो अपनी पोजीशन इधर उधर ढूंढने में लग गए और ये मिलिटेंट अपना अटैक करके और बाहर निकल रहे थे।
हम्म।
हम्म।
मैं अपने जो छः सात जवान था उनमें थोड़ा सा पीछे था, तो मुझे दिखाई दिए कि मिलिटेंट ने अटैक कर दिया है।
हाँ।
तो मिलिटेंट की जो राइफल्स होती हैं उनकी हम आवाज़ पहचानते हैं, वो ए के फोर्टी सेवन की राइफल और हमारी ज़्यादातर इंसास थी तो उसकी अलग आवाज़ होती है। तो मुझे पता चल गया कि अटैक मिलिटेंट का ही है, हमारे साथी कुछ नहीं कर पाए हैं।
हम्म।
इसी दौरान उन्होंने दो तीन ग्रेनेड फेंके, तो जब ग्रेनेड फेंक रहे थे उस टाइम मुझे दिखाई दिया एक मिलिटेंट का हाथ में इसी तरफ आ रहे हैं। तो मैंने नीचे की तरफ, मैं ऊपर था, मिलिटेंट नीचे थे, मैं नीचे की तरफ जैसे जाना चाहा तो उन मिलिटेंट ने मुझे देख लिया और मैंने अपने ऊपर मेरे साथी थे उनको बताया कि मिलिटेंट हैं। तो ठीक से मिलिटेंट बड़े तेज होते हैं, चालाक होते हैं, वो क्या करते हैं एक आदमी को वो वेपन को छुपा के इस तरह चलते हैं सिविलियन की, ताकि उनको फ़ायदा मिले, फौज सिविलियन पे अटैक नहीं करती, कोई
हम्म हम्म।
हम्म।
गलती से मर ना जाए। तो उन्होंने ऐसे ही कर रखा था, एक मिलिटेंट चद्दर ओढ़ के वेपन को छुपा के चल रहा था, दूसरा फायर कर रहा था।
जी जी।
तो मैंने अब,
अच्छा, वो अपने आप को दिखाने के लिए कि वो नागरिक हैं।
हाँ वो नागरिक हैं,
हम्म।
हम्म हम्म।
वो इस तरह करते हैं मैडम। तो ऊपर मैंने अपने साथियों को बताया मिलिटेंट है, तो मेरे जो उस टाइम के कमांडर थे इंस्पेक्टर बी बी बाकर थे, उन्होंने उनको भी मेडल मिलता बाद में मेरे साथ। तो उन्होंने मुझे मना किया कि नहीं नहीं फायर मत कर देना, कोई सिविलियन ना मर जाए।
हम्म।
लेकिन मुझे कंफर्म था कि मिलिटेंट है।
हम्म।
फिर मैं चिल्लाया, मैं सर मिलिटेंट हैं ये। तो उन्होंने इतना सुनते ही मिलिटेंट ने मेरे ऊपर फायर झोंक दिया।
हम्म। हम्म।
मैं फायर नहीं कर पाया क्योंकि मैं तो अपने कमांडर से इजाज़त ही ले रहा था, तब तक उसने फायर झोंक दिया। तब मैंने सोचा अब कोई इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है, तो कंफर्म है।
हम्म।
हम्म।
तो इधर से वो फायर कर रहा था और हमारा ज़्यादा अंतर नहीं था क्योंकि जे एंड के में <clears throat> पहाड़ियाँ होती है, उस पर सीढ़ी नुमा खेत होते हैं।
हम्म।
तो एक खेत नीचे वो था, उसके ऊपर मैं समझ लो एक दस फीट की छत होती है, एक छत छत पे मैं हूँ, छत के नीचे वो, और हमारा फायर बिल्कुल आमने सामने से चल रहा था।
हम्म।
और वो मिलिटेंट काफ़ी ट्रेंड था, तो वो कोशिश कर रहा था मुझे मारने की। मैं बिल्कुल।
और सर आमने सामने की इस तरह की फायरिंग में हम अंदाजा लगा सकते हैं रमा कि आ, बचना है या नहीं बचना है टोटल किस्मत के ऊपर है कि गोली आपको ना ही लगे।
हम्म हम्म। किस्मत भी है और अपनी समझ, और जो समझ है मुझे लगता है वो ट्रेनिंग के दौरान दी जाती है।
किस्मत है।
जैसे इन्होंने पहचान लिया कि देखिए ये इन्होंने कुछ चादर ओढ़ रखी है, ये मिलिटेंट है, ये कोशिश कर रहा है कि मैं यहाँ का सिटीजन हूँ, नागरिक हूँ, ताकि वो चुपचाप निकल जाए और फिर उसके बाद जो आम लोग हैं या सैनिक हैं उन पर हमला कर पाए।
हम्म हम्म। हम्म।
जी।
और इस दौरान मैडम खास बात ये थी कि मुझे मदद नहीं मिल पाई। कुछ मेरे जो साथी थे वो नीचे दब चुके थे, उन पर ग्रेनेड फेंक दिया गया था।
हम्म।
और ये जो खेल होता है मैडम, ये लड़ाई होती है कुछ सेकंडों की होती है, हाँ
हम्म।
सच में कुछ सेकंड की होती है।
मिनटों की, मिनट की भी नहीं होती, सेकंडों की होती है।
हम्म।
तो ऊपर से भी मुझे मदद नहीं मिल पाई और मेरे को बस एक मदद मिल रही थी कि एक छोटा सा पेड़ था, उसकी आड़ मुझे मिली थी।
हम्म। हम्म।
मैं फील कर रहा था उस पेड़ में गोलियां लगती हुई, हिट हो रही थी, तो मुझे फील था, तो मुझे ऐसा लग रहा था शायद लास्ट रहेगा आज दिन, क्योंकि बिल्कुल एकदम यानी मुश्किल से हम ये दस मीटर का रहा हुआ है सामना
हम्म।
जी जी।
सामना था। तो लेकिन वो मिलिटेंट जब मैं एक बार मेरी क्या रहा मैडम, मैगजीन होती है हमारे पास ऐसी, तो
हम्म।
हाँ।
वो मेरी खाली होगी, वो खाली होगी, बीस राउंड मेरे फायर हो चुके थे और उसको गोली नहीं लगी थी।
हम्म।
और उसकी तरफ से भी बीस पच्चीस राउंड फायर हो चुके थे, कुछ सेकंड में हो जाता है। तो मैंने अपनी मैगजीन चेंज की, तो इत्तेफाक से वो राइफल नई थी, थोड़ा नई राइफल में ऑपरेट करना मुश्किल होता है।
हम्म।
पहला राउंड उससे मेरी राइफल से पहला राउंड फायर हुआ था उस दिन, इंसास राइफल थी।
हम्म।
तो मैंने किसी तरह मैगजीन चेंज की, मैगजीन भी छुट के नीचे की तरफ गिर गई और जैसे ही मैंने फायर करना चाहा तो डबल राउंड डल जाता, जिससे फायर में रुकावट आ जाती है। लेकिन मैंने फिर अपनी जो ट्रेनिंग के हिसाब से उसको राउंड को निकाला, निकाल के तब तक वो मिलिटेंट आगे बढ़ चुका था, उसको पता चल चुका था कि इसकी कुछ प्रॉब्लम है, वो मेरी तरफ बढ़ गया था, मुझे घूम के मारना चाह रहा था।
हम्म।
लेकिन जैसी मेरी गोली फायर हुई, वो भागने की कोशिश करी, उसके पैर पे गोली लगी, उसके पैर पे गोली।
हम्म।
तब तक मेरे को दूसरे मिलिटेंट की राइफल दिखाई दी गई थी, ये भी मैं मिलिटेंट है। वो तो जंप कर गया नीचे, लेकिन दूसरे मिलिटेंट को मैंने गिरा लिया
हम्म।
हम्म।
और उस पर दस राउंड या पंद्रह राउंड कितने फायर हुए, मैंने उसको बिल्कुल छलनी कर दिया और वो दूसरा मिलिटेंट वहाँ से भागने में कामयाब हुआ। इसके बाद हमारे साथी आ जाते हैं, सीओ साहब भी आ जाते हैं और उनको ये कहानी बताई जाती है, उनको फिर हम
हम्म।
जी।
मिलिटेंट मिलिटेंटों को एक ट्रेनिंग होती है हमारी मैडम, जैसे मिलिटेंट गिर गया है, मर गया है, तो उसको भी हम उठाते नहीं जल्दी से, क्योंकि वो मिलिटेंट बड़े ट्रेंड होते हैं।
हम्म। हम्म।
एक मर गया है तो दूसरा क्या करता है कि ग्रेनेड खोल के नीचे दबा के भाग जाता है। जैसे हम बॉडी उठाएँगे
हम्म हम्म।
हम्म।
वो ब्लास्ट हो जाएगी। तो हमने फिर सिविलियंस बुलाए, उसको एक ट्रेनिंग होती है, उसके पैर के रस्सी बांधी, उसको घसीटा, फिर देखा ठीक है।
हम्म हम्म।
फिर उसके पास एक हमें ए के फोर्टी सेवन, कुछ सेट, कुछ करेंसी, छोटे छोटे रे, रेडियो।
हम्म। और जी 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 रविंद्र जी, और ये भी तो ध्यान रखने की आवश्यकता मुझे लगता है होती है कि अगर उनको आप ऐसी, जैसे आपने बताया कि एकदम नहीं उठाते, कुछ विस्फोटक सामग्री तो नहीं है, थोड़ी बहुत साँसें तो नहीं है कि विस्फोट
ये हाँ हाँ दबा लेते मैडम वो। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल
हम्म हम्म।
वगैरह कर सकते हैं।
बिल्कुल मैडम।
मैं तो यही कहना चाहूँगी, जय हिंद, वंदे मातरम। मतलब एक एक जज्बा आपने जो दिया है, और मुझे ऐसा लगा रविंद्र जी जब आप बता रहे थे कि हम वहीं पे चले गए हैं, सामने एक फिल्म चल रही थी और उसी जगह पे हम पहुँच गए थे।
वंदे मातरम। <laughs> हाँ, एग्जैक्टली।
इस जज्बे को सलाम है। लेकिन ये जज्बा कहाँ से आता है, इतना पराक्रम कहाँ से आप करते हैं? मतलब आपको भी तो अपने आप को मजबूत करना पड़ता है इस तरह के मिशंस में जाने से पहले कि कुछ भी हो सकता है। जैसे आपने कहा कि कुछ सेकंड्स का ही खेल होता है, हमारी जिंदगी को भी बहुत, आप लोगों की जिंदगी भी तो अमूल्य है, उसको भी तो कुछ हो सकता है, हानि हो सकती है। तो मिशन से पहले आपकी ये सोच, किस तरह से सोच आप लाते हैं कि मुझे सफल होके आना है, कैसे स्ट्रांग बनाते हैं अपने को?
मैडम ये एक मोटिवेशन होता है और वो डर उस टाइम ख़त्म हो जाता है। उस टाइम ये डर नहीं रहता, जब सामने से फायर आ रहा आ रहा होता है तो बिल्कुल डर नहीं होता। दूसरा मैडम इसमें ट्रेनिंग तो महत्व रखती ही है, मेन होता है कि आप ट्रेनिंग कैसी मिली है। इसके अतिरिक्त मैडम एक टीम वर्क होता है। मेरे साथ मेरे पचास सौ आदमी थे, उनका भी एक टीम वर्क था, किसी ने उनको हाँ, हाँ ये टीम वर्क होता है।
एब्सोल्युटली।
हम्म।
और मैडम एक बात मैं कहूँगा, जो वीरता है ना,
हम्म।
हम्म।
ये कुछ खून से भी संबंध रखती है।
हम्म।
अकेली ये नहीं कि अच्छी ट्रेनिंग है तो अच्छी ट्रेनिंग में सौ डेढ़ सौ आदमी दो सौ आदमी आपके साथ होते हैं, लेकिन उनमें से दो या चार हैं वो आग में कूदते हैं।
हम्म। हम्म हम्म।
ये सच्चाई, ये सच्चाई कोई नहीं मानता, लेकिन सच्चाई है। तो दो चार कूदते हैं और बाकी इसकी सपोर्ट मिलती है।
हम्म।
मुझे लगता है कि देश की रक्षा के लिए जब किसी को मौका मिलेगा, मौका मिलने की आवश्यकता है, और वो आग में कूदने को निशा तैयार है।
Exactly exactly. तो बस आपके पास भी अब ये मौका है भाई। मेरी तो दिल की धड़कनें रुक गई थी, सवाल दिमाग से बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि डिसअपियर हो गए थे जब ये कहानी चल रही थी एक।
और कितना प्रेजेंस ऑफ माइंड चाहिए, हम बिल्कुल ब्लैंक हो गए थे, लेकिन उस स्थिति में कैसे अपने आप को मजबूत बनाना है, कोई आसान काम नहीं निशा।
<laughs> हाँ, एग्जैक्टली। बिल्कुल आसान काम नहीं है, बट आपके पास एक आसान काम है। हमें मैसेजेस करते रहिए, जल्द ही हम आपको सवाल पूछेंगे हमारे आज के प्रोग्राम से जुड़ा हुआ। माना कि थोड़ा सा कम समय आपको मिलेगा, लेकिन हाँ आपको मौका जरूर मिलेगा। बने रहिए FM Rainbow पर, सुनते रहिए Watan Ke Rakhwale.
इस समय आप आकाशवाणी दिल्ली से सुन रहे हैं विशेष कार्यक्रम Watan Ke Rakhwale, प्रायोजक Ardh Sainik welfare trust.
हम हैं अर्ध सैनिक, हम हैं अर्ध सैनिक, हम हैं अर्ध सैनिक।
और इन अ वे हम भी अर्धसैनिक के जवान रमा और निशा <laughs> आपके साथ मौजूद हैं। हर रविवार 12 से 1 Watan ke Rakhwale 102.6 FM Rainbow पर आपके लिए पेश हो जाता है ये कार्यक्रम, जिसके साथ जुड़ने का मौका आपको मिलता है और जिसमें एक सवाल हम पूछते हैं। तो आज के सवाल के लिए हिंट रमा हम दे चुके थे, तो आज हमारे पास एक ऑडियो है और लोगों को क्या करना है, इस ऑडियो को आपको ध्यान से सुनना है, आवाज को पहचानना है और सिंपल इनका नाम हमें मैसेज करके बताना है कि ये कौन है, किनकी आवाज है।
हम्म अच्छा। हम्म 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 हाँ, यानी तुमने आज थोड़ा डिफिकल्ट रखा है निशा, है ना?
हमने आज डिफिकल्ट रखा है।
<laughs> हाँ, तो लिसनर्स को बताना है कि किन की आवाज़ है और बहुत से लिसनर्स हैं जो कि वो खुद कहते हैं कि हम आवाज़ और अंदाज़ की दुनिया के मालिक हैं। तो देखिए, देखते हैं हमारे लिसनर्स कितना रेगुलर ये शो सुनते हैं और कितना अवेयर रहते हैं हमारे सोल्जर्स के प्रति, तो हमें आंसर करना है।
चलिए, हाँ,
और जैसा कि जानते हैं Watan ke Rakhwale इस प्रोग्राम में हमारे साथ हैं रविंद्र सिंह जी भी हमारे आज के गेस्ट और डॉक्टर गीतिका बोशिया जो आईटीबीपी से हैं, डेप्यूटी कमांडेंट भी हैं। तो चलिए आवाज़ सुनते हैं।
मुझे बड़ा गर्व है कि आज मैं भारतीय सेनाओं के सर्वोच्च पद पर कार्यभार संभालने जा रहा हूँ। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के पद की जो आशाएँ और अपेक्षाएँ भारत के तीनों सेनाओं को या सरकार की या हमारे देशवासियों की है, मैं उन्हें पूरा करने की भरपूर कोशिश करूँगा। हमारे सामने सुरक्षा संबंधी जो भी चुनौतियाँ हैं और मुश्किलें हैं, हम उसे मिलकर साझा रूप से दूर करने की कोशिश करेंगे। शुक्रिया। जय हिंद। धन्यवाद।
जी हाँ, तो आपने आवाज़ पहचानी या नहीं पहचानी? अगर पहचान ली है तो जल्दी से हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं 9990060 506। और निशा, हम कहते हैं कि सैनिक हर मुश्किलों को पार कर जाते हैं, उनका जीवन इतना कठिन होते हुए भी वो उसको बहुत आसान बना लेते हैं।
हम्म, सच में,
लेकिन कोई डॉक्टर गीतिका से पूछिए, लेह में वो रह रही हैं, पोस्टेड हैं वहाँ पर, और गीतिका मुझे पता है बस समय वो शुरू होने वाला है जब लेह में जो पानी है वो बिल्कुल बर्फ बन जाता है, वहाँ पे ऑक्सीजन की कमी रहती है, कितना मुश्किल है वहाँ पर पोस्टिंग।
पोस्टिंग वहाँ टफ है क्योंकि अभी October के महीने से पानी जमेगा, वेजिटेशंस नील हो जाएँगे, एक पेड़ में पत्ता नहीं दिखेगा और वहाँ की जो लोकल स्थानीय जनता है वो भी मैक्सिमम अपनी दुकानें बंद कर देती हैं।
हम्म,
तो हमें थोड़े खाने पीने में दिक्कतें आती हैं, हमें थोड़ा रहने में दिक्कतें आती हैं, ऑक्सीजन एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम होने के कारण हमें सांस लेने में थोड़ी दिक्कतें आती है, बट हम इतना एक्लिमेटाइज हो जाते हैं कि हम वहाँ रहने में हमें बड़ा मज़ा आता है।
हाँ,
हम्म
ऐसे परिस्थितियों में भी हम अपने घर से दूर रहते हैं, हर एक जवान अपने घर से दूर रहता है, तो वो वहाँ के उस परिस्थितियों में ढल जाता है।
हम्म हम्म, यानी आपको भी लगता है कि हमें एक टास्क दिया है और उस टास्क को हम कंप्लीट कर रहे हैं, ये भी एक टास्क है, कहीं डिफिकल्ट जगह पर अगर पोस्टिंग हो जाती है।
जी, ये बहुत इंपॉर्टेंट टास्क है हमारे लिए, क्योंकि हमें हर चीज़ को अडाप्ट करना होता है। फ़ौजी एक ऐसा आदमी, ऐसा इंसान होता है फ़ौजी कि वो हर चीज़ में अपने आप को अडाप्ट कर लेता है, चाहे वो दिल्ली में रहे चाहे वो लेह में रहे, वो अपने आप को हर चीज़ में अडाप्ट उसको करना ही पड़ता है, और वो भी कम दिनों में।
हम्म, तो आप आप अभी कितने टाइम हो गया आपको? एक साल तकरीबन हो गया है वहाँ पे?
हाँ, मेरा एक साल से ज़्यादा हो गया है वहाँ पे टेन्योर।
हम्म हम्म।
और टफ मैं इसलिए ही बोलूँगी क्योंकि जो फैसिलिटी यहाँ मिल जाती है वहाँ थोड़ी कम मिलती है। खाने पीने में भी थोड़ी हमें दिक्कतें आती हैं, हम खा नहीं पाते, हमें डाइजेस्ट नहीं हो पाता है, तो पानी भी थोड़ी दिक्कतें होती है।
हम्म
तो दिनचर्या के उसमें भी हमारे हर एक जवानों को दिक्कत होती है, क्योंकि जवानों को बेसिकली जवानों को मॉर्निंग में शेविंग करना होता है, तो उनके लिए अभी हम सोच सकते हैं कि वो मॉर्निंग में ठंड में उठ के कैसे शेव करेंगे।
हम्म हम्म
<laughs>
और वो करना ही करना है क्योंकि
करना ही करना होता है।
हाँ।
पार्ट ऑफ मतलब उनका प्रोफेशनल लाइफ एंड यूनिफॉर्म है वो।
जी जी, ये तो है।
हाँ, हाँ, हाँ। और लड़कियों को फौज में बहुत कम है माना कि, लेकिन अब लड़कियों को भी पूरा मौका दिया जा रहा है अलग अलग सीएपीएफ की अलग अलग जितनी भी फौजें हैं उनमें शामिल होने का। आप आईटीबीपी की एक ऐसी महिला डॉक्टर हैं, आपने कहा था आप अकेली महिला डॉक्टर हैं वहाँ पर शुरुआत में।
हाँ, मैं अ, मैं फर्स्ट वेटनरी ऑफिसर हूँ जो लेह में पोस्टेड हूँ एक्चुअली।
हाँ, अच्छा, तो लोग किस तरह से देखते हैं वहाँ के लोकल्स का क्या रिएक्शन रहता है आपको देखकर when you are in uniform?
जब मैं यूनिफॉर्म में जाती हूँ तो वो मुझे अ, पहले तो शौक होते हैं कि बोलते अरे जूले जूले, जैसे वहाँ पे नमस्ते को जूले बोला जाता है, बोले जूले लड़की भी फौज में है क्या, मतलब they are.
अच्छा। ओ।
और फिर वो हमसे हमारा एक्सपीरियंस पूछते हैं कि आपको कैसा लग रहा है लेह में, और वो बहुत फनी कन्वर्सेशन होता है क्योंकि वो सोचते हैं कि लड़कियाँ फौज में हैं।
हम्म हम्म। हम्म।
अब मैंने कहा अभी वो ज़माना नहीं है, अभी ऐसा है कि हम है फौज में और हमें जो हमारे जो कलीग्स हैं हमें बहुत सपोर्ट करते हैं हर चीज़ में।
हम्म हम्म हम्म।
तो वो बहुत बड़ा फ़नी कन्वर्सेशन, बहुत लंबा चलता है कन्वर्सेशन उनके साथ, पर बहुत फ़नी होता है। दे आर वेरी कंफ्यूज.
हम्म।
फिर बोलते हैं हमें देख के अपने बोलते हैं कि हमारे हमारी बेटी भी यहाँ पढ़ती है, हमारे बच्चे भी यहाँ पे हैं, उनको भी इंटरेस्ट है, आपसे फ़ोटो लेना चाहते हैं हम।
हाँ।
उनका ऐसे रहता है हमेशा।
जी, मतलब परिस्थितियाँ अपने अनुकूल किस तरह से बनाया जाए डॉक्टर गीतिका ने बताया है।
हाँ।
और जैसा कि मैंने प्रोग्राम में शो में निशा हमने आते ही कहा था कि खुशखबरी हमारे लिए है, देश के लिए है।
एग्जैक्टली।
लेफ्टिनेंट जनरल सेवानिवृत्त Anil Chauhan chief of defence staff नियुक्त किए गए हैं। आप देश के दूसरे सीडीएस हैं और ये मैं कहना चाहूँगी कि जो सीडीएस होते हैं, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, वो तीनों सेनाओं के प्रमुख होते हैं, उनके ऊपर होते हैं।
हाँ जी।
और मैसेज निशा उन लोगों के लिए भी है जो रिटायर हो चुके हैं और सोचते हैं कि देखिए अब रिटायरमेंट लाइफ है, क्या करें, कुछ भी नहीं है, कोई एडवेंचर नहीं है, कुछ काम नहीं, क्या कर सकते हैं।
हम्म।
लेकिन ये मानना पड़ेगा कि अगर आपके पास एक्सपीरियंस है, आप हार्ड वर्किंग है, तो कुछ पता नहीं कब वो चीज़ कहाँ काम आ जाए। तो जैसा कि हमने कहा था कि हमारे साथ फ़ोन पर रहेंगे lieutenant general retired JBS Yadav ji. बहुत बहुत स्वागत है यादव जी आपका इस शो में सर। जय हिंद। जय हिंद सर।
जय हिंद। आपको मेरे भी बहुत जय हिंद और बेस्ट विशेस।
आपकी शुभ शुभकामनाएँ सर मिल गई हैं हम तक और हम एक्चुअली आज गांधी जयंती के दिन हमें ये हम अपने सभी श्रोताओं के साथ ये शेयर कर रहे हैं लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान जी जो देश के दूसरे रक्षा अध्यक्ष बने हैं, इनके बारे में प्लीज सर हमें कुछ बताइए।
हाँ जी हाँ, देखिए जनरल अनिल चौहान जो हैं हमारे अभी हाल में ही सीडीएस नियुक्त हुए हैं। वो मेरी रेजिमेंट्स के हैं, 11 गोरखा राइफल्स के, और उनका कमीशन जो था मेरी रेजिमेंट में वो जून दो हजार, दो, जून उन्नीस सौ इक्यासी में हुआ था। और जब से और आज तक मैं उनको भली भांति उनसे मेरा परिचय है और मैं उनको अच्छी तरह से जानता हूँ। उनके पूरे कैरियर में मैंने उनको अच्छी तरह से देखा है और मैं यही कहना चाहूँगा कि वो एक बहुत ही सक्षम सीनियर ऑफिसर्स हैं और बहुत ही संभले हुए हैं, बहुत ही ध्यान से और गहराई में हर एक चीज़ को सोचते हैं और जो उनकी अभी पद पे नियुक्ति हुई है उसके लिए वो मेरा अपना विचार है कि वो सबसे सक्षम और सबसे अच्छी गवर्नमेंट की चॉइस है।
यानी यही है राइट चॉइस। मैं आपसे ये भी जानना चाहूंगी क्योंकि आप खुद गोरखा रेजिमेंट से हैं और दो दो सीडीएस हमें इस रेजिमेंट ने दिए हैं, क्या खास बात है गोरखा गोरखा रेजिमेंट की?
देखिए, जो गोरखा रेजिमेंट में ऑफिसर कमीशन होके आते हैं तो ये एक तरह से हमारी प्रथा रही है कि जो ऑफिसर आते हैं उनको हम बहुत ही अच्छी तरह से उनकी कैरियर और प्रोफेशनल ट्रेनिंग कराते हैं, उनकी कैरियर प्लानिंग भी करते हैं और उनको प्रोफेशनल ट्रेनिंग भी देते हैं और उनको उनकी जो पर्सनैलिटी है, जो उनका व्यक्तित्व है, है उसको उभरने का पूरा मौका देते हैं, जिससे कि उसके अंदर जितने भी टैलेंट हैं, उसकी पर्सनैलिटी या व्यक्तित्व के अंदर जितना भी जीनियस है वो उभर के आए और उससे उसकी पर्सनैलिटी में एक तरह से निखार आ जाता है।
हम्म। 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 जी।
और आम तौर पे वो युद्ध के मैदान में भी अच्छा काम करते हैं और जो युद्ध की योजनाएं बनाते हैं उसमें भी बहुत ही सक्षम तरीके से अच्छा प्लानिंग वगैरह करते हैं वो।
हम्म। हम्म। सर, जैसा आपने की, कहा कि आपके अंडर एक टाइम पर उन्होंने काम किया है, तो किस तरह का व्यक्तित्व उनका रहा है? क्योंकि आप उनके ऑफिसर रही हैं, तो बतौर जूनियर कभी उन्होंने आपको तंग किया, कुछ शरारत की या काफ़ी बैलेंस पर्सनालिटी वो रही हैं? कुछ बताइए उनके बारे में।
देखिए, मैं उनको बहुत ही गहराई से और भली भांति से जानता हूँ जब से वो यंग ऑफिसर थे और एकेडमी में भी उनका रिकॉर्ड बहुत अच्छा था ट्रेनिंग के दौरान में। और जब वो यंग ऑफिसर बनकर आए थे तो जब से ही उनके अंदर एक तरह का he is a very balanced personality और हर एक काम को बड़ी गंभीरता से लेते हैं वो और हर एक <clears throat> जो समस्या या प्रॉब्लम कह लीजिए या जो चैलेंज होता है प्रोफेशनल या एडमिनिस्ट्रेटिव या जो भी है, उसको भली भांति से समझने की कोशिश करते हैं और फिर उसके ऊपर कितने सॉल्यूशंस हैं और कौन सा बेस्ट उसका सॉल्यूशन है उसको ढूँढने की कोशिश करते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म
और इस तरह से उनका जो दृष्टिकोण भी है वो हमेशा पॉजिटिव रहा है।
हम्म हम्म
और अपने जितने भी सबॉर्डिनेट्स हैं, जितने भी उनके नीचे जवानों ने काम किया है, जितने भी जेसीओज ने उनके नीचे काम किया है, उनको वो भली भांति समझते हैं और उनकी जो भी इमोशनल रिक्वायरमेंट्स होती हैं उनका भी वो ख्याल करते हैं और उनको भी एक टीम के अंदर एक टीम बनाने की कोशिश करते हैं।
जी।
वो मैंने देखा है कि हर लेवल के ऊपर, चाहे वो जूनियर ऑफिसर्स थे, चाहे वो मिडिल लेवल ऑफिसर्स थे, चाहे वो सीनियर ऑफिसर्स बाद में बने और आज वो सबसे तीनों सर्विसेज के आ, सबसे सीनियर ऑफिसर हैं। तो मैंने ये उनके अंदर देखा है कि वो टीम बनाने की कोशिश करते हैं और वो
आपने बहुत
रमा ये बहुत
टीम को
सी जी
बहुत अच्छे मित्र हैं ये।
लेके, वो टीम को आगे लेके चलते हैं वो।
जी
ओके।
जी, जैसा आपने बताया, मतलब बहुत सारी क्वालिटीज आपने न्यू सीडीएस अनिल चौहान जी के बारे में बताई, लेकिन बतौर सीडीएस अब आज वर्तमान आधुनिक भारत में और आसपास के इलाकों को देखते हुए आपको क्या लगता है किस तरह के चैलेंजेस उसके उनके सामने आपको नजर आते हैं?
जी हाँ, देखिए उनके लिए बहुत सारे चैलेंजेस हैं और जो हमारे इनसे पहले सीडीएस थे जनरल बिपिन रावत, उन्होंने जो कार्य शुरू करे थे, पहली बात तो ये है कि वो अधूरे रह गए हैं और उनको आगे बढ़ाना है।
हम्म हम्म जी।
और उसके जो अलावा उसके बावजूद जो है कुछ ऐसे और भी चीजें, घटनाएँ हुई हैं इंटरनेशनल लेवल के ऊपर, और इंटरनेशनल इन्वायरमेंट के अंदर ऐसे चेंजेस आए हैं जो कि उनको मद्देनजर रखते हुए और भी काम करने होंगे।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
जैसे उदाहरण के तौर पर उनको अगली पीढ़ी की जो लड़ाई है, जिसको हम कहते हैं नेक्स्ट जनरेशन वॉरफेयर, उसके लिए उनको सोचना पड़ेगा कि नेक्स्ट जनरेशन वॉरफेयर जो है या अगली पीढ़ी की जो वॉरफेयर है वो कैसे लड़ी जाएगी और उसके लिए उनको किस प्रकार से योजना बनानी पड़ेगी।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो ये एक चैलेंज है। दूसरा चैलेंज है कि टेक्नोलॉजी, हालांकि टेक्नोलॉजी कोई नई ये नहीं है, ये पुराने जमाने में भी जिसके पास अच्छी टेक्नोलॉजी होती थी, चाहे वो मुगल पीरियड था, चाहे वो मराठा पीरियड था, चाहे वो ब्रिटिश पीरियड था, जिसके पास अच्छी टेक्नोलॉजी होती थी वही समय के मुताबिक अपने युद्ध में सफल होते थे।
हम्म। हम्म।
तो अभी जो टेक्नोलॉजी खास तौर पे आज के दिन में टेक्नोलॉजी जो है वो घोड़े की रफ्तार से चल रही है और इनको टेक्नोलॉजी अपग्रेड इंडियन आर्मी के अंदर, तीनों सर्विसेज के अंदर टेक्नोलॉजी अपग्रेड करने की बहुत जरूरत है, क्योंकि हमसे जो हमारे विरोधी हैं जैसे चीन है और जो दूसरे और भी देश हैं, उनकी टेक्नोलॉजी जो है वो हमसे अभी आगे है।
जी। हम्म। जी।
तो ये जो टेक्नोलॉजी का गैप है इसको कम करने के लिए आ, उनको काफी मेहनत करनी पड़ेगी। और तीसरा जो चैलेंज है वो ये है कि आज जो है भिन्न भिन्न क्षेत्र की लड़ाई हो रही है, जिसको हम बोलते हैं मल्टी डोमेन वॉरफेयर।
जी और हम्म। हम्म हम्म।
जैसे साइबर वॉरफेयर है, न्यूक्लियर वॉरफेयर है और और भी स्पेस वॉरफेयर है। इस तरह ये अलग अलग डोमेन कह लो या अलग अलग भिन्न भिन्न क्षेत्र कह लो, ये सबको भी ध्यान में रखना है, क्योंकि ये सारे क्षेत्र जो हैं ये लड़ाई के अंदर अपना अपना काम करेंगे और अपना अपना असर भी डालेंगे। फिर आगे जब तक हमारा देश आत्मनिर्भर नहीं होगा हथियार बनाने में, जब तक हमारा देश कमजोर रहेगा। ये हमने देखा है, ये मैंने भी अपनी सर्विस में देखा है कि हम अपने जो हथियार हैं बाहर से मंगवाते हैं। अब बाहर से जब हथियार मंगवाते हैं तो उनके ऊपर बड़ी रिस्ट्रिक्शंस होती है, डेफिशिएंसीज हो जाती हैं, उनके स्पेयर पार्ट्स नहीं मिलते हैं, उनकी टेक्नोलॉजी अलग होती है, अलग अलग होती है।
हम्म हम्म। जी। जी जी। हम्म हम्म। हम्म।
तो जो देश अपने आत्मनिर्भर नहीं है, जो अपनी बंदूकें नहीं बनाएगा, अपनी मिसाइल नहीं बनाएगा, अपनी इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर नहीं करेगा, तो वो कभी भी,
जी। हम्म। वो आगे नहीं बढ़ पाएगा, उतना सफल नहीं होगा। और माननीय प्रधानमंत्री जी ने भी स्वदेशी जी स्वदेशी अपनाने पे बहुत जोर दिया है।
हाँ जी, कभी कभी वो आगे नहीं बढ़ सकता। तो सेल्फ रिलायंस, हाँ जी,
बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका, आपने इतना अपना कीमती वक्त हमें दिया। बहुत बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। Thank you very much and जय हिंद सर।
जय हिंद, धन्यवाद।
ये थे हमारे साथ lieutenant general JBS Yadav ji retired. उन्होंने बहुत सारी बातें हमें हमारे नए सीडीएस के बारे में बताई और कल के दिन तो आपने देखा ही होगा किस तरह तीनों सेनाओं ने उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर दिया और जब वो अपना कार्यभार संभालने से पहले वहां पहुंचे तो राष्ट्रीय समर स्मारक पर उन्होंने शहीद सैनिकों को श्रद्धांजलि दी। And I think he is ready now.
जी बिल्कुल, और मुझे लगता है कि एक नए युग का भी अब शुरुआत होगी, क्योंकि नई सोच के साथ वो आएंगे और बहुत से हालात हैं वो भी बदलेंगे।
और जल्द ही वापस आएंगे हमारे आज के विनर के साथ। आपको बताना था जो ऑडियो हमने सुनवाई थी वो किसकी आवाज थी। अब तो सवाल का जवाब और भी आसान हो गया होगा।
और whatsapp नंबर भी दिया था triple nine double zero six zero five zero six. ये गाना सुनते निशा ऐसा लगता है लेह लद्दाख पहुंच गए हैं। डॉक्टर गीतिका तो खो गई हैं इस गाने में।
आ, चलो हम भी खो जाएं और सुने इस गाने को। Stay tuned. <laughs> ना भाई ना, हम तो स्पीड पोस्ट कर देंगे। <laughs>
<laughs> तो किनको मिल रहा है, कौन है आज के विजेता? निशा?
हमारे साथ इस वक्त फोन लाइन पर मौजूद हैं सतीश जी। हेलो सतीश जी, हमारी आवाज आ रही है?
हाँ जी, हाँ जी।
स्वागत है आपका एंड मैनी मैनी कांग्रेचुलेशंस। आप हैं हमारे आज के विनर। जो ऑडियो हमने सुनवाया था सतीश जी, बताइए वो किनकी आवाज थी?
Thank you. Ji. CDS lieutenant general Anil Chauhan, सेवानिवृत्त।
बहुत बढ़िया, मैं सेवा में वापस लिए गए हैं, अपनी काबिलियत के बलबूते पे उनको लिया गया है।
फैंटास्टिक, जो कि अब सेवाओं में वापस आ गए हैं। हाँ जी,
बहुत बढ़िया सोच है उनकी।
जी।
एग्जैक्टली।
बहुत बहुत शुक्रिया, और आपका जो गिफ्ट हैम्पर है आप तक जल्द से जल्द पहुंचा दिया जाएगा।
Thank you.
बस आप जल्द से जल्द अपना पता हमें भेज दीजिएगा जरूर मैसेज करके, ठीक है Satish ji?
जी, मैसेज करके।
Ji ji ji.
Congratulation Satish ji once again and thank you. इसी तरह से आप लोग भी हमारे प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं सवाल का सही जवाब देकर।
जी, और रविंद्र जी भी हमारे साथ आज हमारे अतिथि हैं, डॉक्टर गीतिका बोशिया भी हैं।
हाँ,
रविंद्र जी, एसपीजी जब आपने ज्वाइन की, जब हम छोटे थे हम टीवी पर देखते थे तो बड़े मतलब एकदम यूनिफॉर्म, जैसे आप बीएसएफ से आए, आपने यूनिफॉर्म में थे and then suddenly suited booted and काला चश्मा वगैरह लगा के बहुत अट्रैक्टिव पर्सनैलिटी। तो आ, क्या ये कंपलसरी होता है या ये केवल टशन के लिए था?
नहीं नहीं मैडम, कंपलसरी होता है।
अच्छा, लेकिन एक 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 टशन तो आता है ना, एक
तो वो चश्मे में कुछ ऐसे कहते हैं, एग्जैक्टली
हाँ
स्टाइल आता है, एटीट्यूड आता है, एक ऑफिसर
फील आता है कि आप प्रधानमंत्री को अपनी सेवाएं दे रहे हैं, है ना?
सेवाएं दे रही हैं।
मैडम, कई बार हम टीवी पे आते हैं तो रिश्तेदारों को पता चलता है, दूसरों को पता है, एक अलग ही होता है मैडम।
जी, वो टीवी में
हाँ हाँ,
हाँ टीवी में आ गए।
आ गए, टीवी में आ गए।
हाँ जी।
तो चश्मे जो गॉगल स्पेक्स या जो भी,
चश्मे गोगल्स, गोगल्स का मैडम ये मतलब होता है, ये सिक्योरिटी पर्पज पे से होता है।
हम्म हम्म मैं बस हाँ
जैसे मैं आपसे आई कांटेक्ट नहीं कर पा रहा तो मैं आपसे देख लूँगा आपको, आप मुझे नहीं देख पाएंगी, आप क्या एक्टिविटी करने वाली हैं मैं आपको देख लूँगा, और ऐसे मैं देखूंगा तो आप मुझे पहचान लेंगे, मेरी तरफ देख रही है, अपनी एक्टिविटी छुपा लेंगे।
हम्म हाँ। हम्म। हाँ। हम्म। जी। हम्म।
तो ये गूगल्स का मेन ही होता है।
हाँ।
यानी जो लोग थोड़े शातिर दिमाग के हैं या थोड़े क्रिमिनल माइंडेड हैं, उनको बता दिया जाए कि हमारे सैनिक आप तक पहुंच जाते हैं, आप उन तक कतई नहीं पहुंच पाएंगे। <laughs> अ, डॉक्टर गीतिका बोशिया, क्योंकि आप आकाशवाणी में चार पाँच छः दिन से हैं, हफ्ते भर से ऑलमोस्ट, और आकाशवाणी के साथ आपका जॉइंट वेंचर रहा है, आपने ट्रेनिंग ली है यहाँ पर वॉइस मॉड्यूलेशन के बारे में, वॉइस के बारे में, या कमेंट्री की जाती है तो किस तरह से की जाती है, तो कैसा लगा आपको यहाँ पर?
हमारा पाँच दिन का कोर्स था, छब्बीस से लेकर तीस तक, voice modulation and articulation presentation के ऊपर था।
hmm हम्म।
हम्म हम्म।
तो हमें बड़ा ही अच्छा एक्सपीरियंस रहा, मेरा तो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा।
और मुझे
तो अभी क्या सीखा आपने? बेस्ट चीज क्या निकल कर आई है जो अब हमेशा आपकी मेमोरी में रहेगी?
ज और ज में डिफरेंस।
<laughs> नुक्ते जो होते हैं, नुक्ते पहुंचने चाहिए। अच्छा डॉक्टर गीतिका, अभी बहुत लोग हैं जो लेह लद्दाख की तरफ जा रहे हैं एज अ टूरिस्ट, वो वहां जाना चाहते हैं।
हाँ।
चार दिन की छुट्टी हुई, पांच दिन की हुई, बाइक ली, कार ली, पूरी फैमिली और रिश्तेदार फ्रेंड्स के साथ वहां पहुंच रहे हैं।
पहुंच गए हैं, गर्मी से बचना है।
हाँ, तो आप ये बताइए कि किस तरह से जाना चाहिए और क्या प्रिकॉशन लेनी चाहिए, क्या जल्दबाजी में निकल जाना चाहिए वहां पर?
दो रूट है जाने के लिए, एक तो है बाय रोड जो मनाली, कुल्लू मनाली वाला रोड है और कारगिल, कारगिल वाला रोड है, और दूसरा है ऑब्वियसली बाय फ्लाइंग।
हम्म।
अब आप जब फ्लाई कर कर आते हैं तुरंत आप उतरते हैं तो हेडेक उस दिन नहीं होगा, तुरंत नेक्स्ट दिन होगा, बट आपको एक्लिमेटाइजेशन की सख्त ज़रूरत है। आप उतरते ही घूमने नहीं जा सकते
हम्म।
हम्म।
क्योंकि बेसिकली वहाँ हाई प्रेशर धीरे धीरे बनेगा, जब अपना जितना ऑक्सीजन आप नीचे से लेकर आए वो ख़त्म हो जाएगा और वहाँ ऑक्सीजन आपको लेना पड़ेगा, वहाँ है नहीं। तो वो एक है कि आपको एक्लिमेटाइजेशन करना पड़ेगा। Best route for acclimatization is through Kargil, जो बहुत ही ज-, सही जग, टाई, टाई, मतलब है आने के लिए एक्लिमेटाइज करते हुए। और वहाँ आते ही तुरंत आपने घूमना नहीं है, एक दिन प्रॉपर रेस्ट करना ही करना है, उसके बाद आप जहाँ जाएं।
और लिक्विड डाइट जरूरी है।
लिक्विड, लिक्विड डाइट बेसिकली आपको आते ही पानी ही सिप सिप करके लेना है, that too warm water, not
hmm
hmm
cold water.
हम्म चलिए, बहुत सारी इंफॉर्मेशन दी।
हम्म हम्म।
पानी सिप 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 करके लेना है, गट गट करके नहीं पीना है।
हाँ, अब रविंद्र जी शो का समय बिल्कुल बस खत्म ही होने वाला है।
<laughs>
चलते चलते हमारे जितने भी श्रोताओं ने आपका एक्सपीरियंस सुना, एवरीबडी वाज वेरी हैप्पी। अब आप जाते जाते क्या कहना चाहेंगे, कोई संदेश आपके लिए तरफ से?
मैडम मैं ये कहना चाहूँगा सभी मेरे साथियों को जो भी हैं ईमानदारी से ड्यूटी करनी चाहिए, देश के प्रति पूर्ण समर्पण होना चाहिए और ज़्यादा की चाहत नहीं रखनी चाहिए, दाल रोटी खाओ और देश के लिए कुर्बान हो जाओ, बस मैं ये।
हम्म।
जी, बहुत बड़ी बात, बहुत बड़ी बात आपने कही और एक अच्छी शिक्षा दी है।
सच में।
इनफैक्ट मैं तो ये भी कहती हूँ निशा और रविंद्र जी, डॉक्टर गीतिका बोशिया जैसे सैनिकों से ही हम इंस्पायर होते हैं कि हम दिन में तीन बार वंदे मातरम और जय हिंद जरूर बोलें, अपने बच्चों को भी ये संस्कार दें और देखिए हम राष्ट्रभक्ति भी जागृत होगी और हम देश के लिए सेवा करने के लिए भी तत्पर रहेंगे।
हम्म। और एक बार हमारी दूसरी गेस्ट गीतिका जी, आप भी एक मैसेज आपकी तरफ से भी हमारे सभी श्रोताओं के लिए।
आ, हर चीज़ को पॉजिटिवली लेना है। अगर आप देशभक्ति में हैं और आप करना चाहते हैं जवानों, मतलब जवानों के लिए भी आप कुछ करना चाहते हैं तो प्लीज़ उनको रेस्पेक्ट दीजिए।
हम्म।
अगर कोई जवान आपको दिखता है तो आप अगर सैल्यूट कर देते हैं ना उनको, जवानों को, तो बहुत खुशी होती है। और हम चाहें, हाँ हाँ
बहुत बड़ी बात करी है।
सच में।
हम ये बहुत बड़ी बात।
और अपने प्रोग्राम के माध्यम से हम हर बार लोगों को यही मैसेज स्प्रेड करते रहना चाहते हैं। हमारे देश सोल्जर्स अपना काम कर रहे हैं, हमें उन्हें रिस्पेक्ट देने का बस यही हमारा काम होना चाहिए।
और ये बताने से नहीं, मन से ये चाहत होनी चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए इस शो जिसका नाम है Watan Ke Rakhwale. जय हिंद।
जय हिंद।
अभी आप आकाशवाणी दिल्ली से सुन रहे थे विशेष कार्यक्रम Watan Ke Rakhwale. प्रायोजक थे Ardh Sainik Welfare Trust. अगले सप्ताह इसी दिन इसी समय हम फिर उपस्थित होंगे Watan Ke Rakhwale कार्यक्रम की एक और प्रेरक कड़ी लेकर।